नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। हल्द्वानी में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बंशीधर भगत ने केंद्र सरकार द्वारा पेश किए गए बजट को देश हित में बताते हुए कहा कि केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा आम गरीब लोगों के लिए राहत दिए जाने के लिए ये बजट पेश किया गया है। कांग्रेस किसानों को बरगलाने का काम कर रही है। जिस बिल को कांग्रेस पहले से लाने का दावा करती आई है, उसे अगर भाजपा की केंद्र सरकार ले आई तो अब किस बात की आपत्ति है। और वहीं अपने दो दिन के दौरे पर हल्द्वानी पहुंचे शहरी विकास मंत्री मदन कौशिक ने सर्किट हाउस में भाजपा कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों से लेकर जिले के तमाम अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। मंत्री मदन कौशिक ने कहा कि सभी लोगों के साथ बैठक करने के बाद कई बात सामने आई हैं, जिनको जिलाधिकारी और एसएसपी के स्तर से निपटाने के निर्देश भी दे दिए गए हैं। तो वहीं जिला मामलों में शासन की भूमिका होती है, उसका वह खुद शासन स्तर पर निस्तारण करने की कोशिश करेंगे। ऊधम सिंह नगर के जसपुर में एक तीन तलाक का मामला सामने आया है, जहां दहेज की मांग पूरा ना होने पर पति ने पत्नी को तीन तलाक दे दिया। कोतवाल जसपुर ने बताया कि तीन तलाक का एक मुकदमा दिसंबर माह में लिखा गया था, जहां पीड़ित मुमताज ने कोतवाली में तीन तलाक का मुकदमा लिखवाया था और उसके पति ने उसे दहेज की मांग को लेकर पूरी नहीं हो पाई थी, जिसके चलते उसने तीन तलाक दे दिया था। वहीं कोतवाली पुलिस ने कार्रवाई करते हुए व्यक्ति को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है। हल्द्वानी में ज्वेलरी शॉप की मालकिन को फोन कर 50 लाख की रंगदारी का मामला मांगने का सामने आया है, जिसके बाद पुलिस जांच कर रही है। वहीं व्यापारियों में भी इसको लेकर आक्रोश देखने को मिला है। प्रांतीय उद्योग व्यापार मंडल ने कोतवाल में प्रदर्शन कर पीड़ित व्यापारी परिवार को सुरक्षा प्रदान कर रंगदारी मांगने वाले आरोपी को तत्काल गिरफ्तार करने की मांग की है और अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो इस बात को लेकर आंदोलन किया जाएगा। उत्तराखंड में मौसम ने एक बार फिर से करवट बदल ली है। कहीं धूप खिली है तो कहीं काले घने बादल छाए हुए हैं, जिससे बारिश के भी आसार लगातार बने हुए हैं। वहीं कई ऊंचाई वाले इलाकों में हुई बर्फबारी से ठंड में इजाफा हुआ है। राजधानी देहरादून समेत कई क्षेत्रों में सुबह हल्की बारिश भी हुई है। उत्तराखंड में छह महीने बाद सक्रिय मरीजों की संख्या 1000 से कम हो गई है। वहीं पिछले 24 घंटे के भीतर कोरोना के चौवन लोग सामने आ गए हैं, जबकि चार संक्रमित मरीजों की मौत भी हो गई है। सात जिले में सक्रिय मरीजों की संख्या 100 से कम है। अब तक कुल संख्या संक्रमितों की छियानवे हजार दो सौ इक्यासी हो गई है। उत्तराखंड में अंग्रेजी देसी शराब और बियर एमआरपी से अधिक पर बेचने पर पहली बार में पचास हजार रुपए का जुर्माना लगेगा। चौथी बार उल्लंघन होने पर मदिरा की दुकान का लाइसेंस रद्द हो जाएगा और लाइसेंस अधिकारी काली सूची में दर्ज कर दिया जाएगा। फिर मदिरा की दुकान का आवंटन दोबारा तय प्रक्रिया के अनुसार होगा। नई आबकारी नीति में यह प्रावधान तय किया गया है। शासन ने नई आबकारी नीति की अधिसूचना जारी कर दी है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।